2024 के लोकसभा इलेक्शन के पहले चरण के बाद आप एक नारा अब कम सुनने जा रहे हैं, ab ki baar 400 paar. यह गोल पहले ही मुश्किल था, हमने इसके बारे में पूरा मैथ्स आपको पिछले एपिसोड में दिखाया था। अब पहले चरण के बाद 400 का नारा थोड़ा सा नामुमकिन सा ही लग रहा है, क्योंकि एक बात साफ हो चुकी है, 2024 के चुनाव में कोई मेगा wave नहीं है, कोई सुनामी नहीं है, उतना उत्साह नहीं है। कहीं ना कहीं लोग भी थोड़े से थक से गए हैं, वोट किसे दे ये सवाल पूछ रहे हैं। BJP को भी शायद ये बात अच्छे से मालूम है कि पिछले बार की जो ऐतिहासिक जीत थी वो हिंदी हार्टलैंड की बदौलत थी। दूसरे जगह खाते खुले थे, लेकिन हिंदी स्पीकिंग स्टेट्स में 235 में से 202 सीट्स तो आपने यहीं जीत लिए। मास्टर स्ट्रोक, ऊपर से महाराष्ट्र 41 आउट ऑफ 48, कर्नाटका 25 आउट ऑफ 28, 303 में से 268 तो आपने यहीं जीत लिए। लेकिन सवाल यह भी है कि क्या ये इन स्टेट्स में गवर्नेंस क्या इतनी अच्छी रही है, इतनी उम्दा रही है, इतनी अपार रही है कि ये परफॉर्मेंस फिर से आप दोहरा पाओगे? ठीक है, विपक्ष को आपने ध्वस्त कर दिया है, मीडिया पर कंट्रोल कर लिया है, कोर्ट्स पर प्रेशर कर लिया है, लेकिन तब भी ये इतना आसान नहीं है। क्यों? क्योंकि 2014 से लेकर 2024 तक लोकसभा, असेंबली, यहां तक कि म्यूनिसिपल काउंसिल इलेक्शंस में BJP ने मोदी और राष्ट्रवाद के मुद्दों को ही पर ही लड़े हैं। If not Modi then who? Pakistan, Nehru की गलती। और जीते भी हैं इसमें, इसमें कोई डाउट नहीं है। इसमें कोई डाउट नहीं है कि आज के डेट में मोदी की तुलना किसी से और किसी चेहरे से, किसी नाम से नहीं की जा सकती है। लेकिन किंतु परंतु ब्रांड मोदी का मैजिक क्या 2024 में उतना चलेगा? 400, 300, 200? इस सवाल का जवाब ईवीएम में अभी तक लॉक नहीं हुआ है। यह सवाल अभी भी ओपन है और इस सवाल का जवाब कुछ अहम चीज तय करेंगी। जैसे मीडिया को आप जितना भी खरीद लो, लोगों की आवाज आप जितना भी दबा दो, कितने भी ईडी केसेस कर दो, फैक्ट तो यही है कि बेरोजगारी की मार, महंगाई की मार अब लोग झेल रहे हैं। कुछ लोग बोल रहे हैं, कुछ लोग शांत हैं। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की हाल ही में इंडिया एम्प्लॉयमेंट रिपोर्ट 2024 ये दुर्दशा साफ दिखाती है। 70 से 80 लाख नौजवान हमारे लेबर फोर्स में जुड़ रहे हैं हर साल, लेकिन उनमें से 80% को नौकरियां नहीं मिल रही हैं। इंडिया में एफडीआई 16 साल में सबसे कम तक गिर चुकी है। कुछ टाइम तक तो नेहरू की या कोविड की गलती बताई जाती थी, लेकिन अब तो वो भी नहीं है। अब तो सब नंगा सी दिख रहा है। इलॉन मस्क को इलेक्शन से ठीक पहले बुलाकर बड़ा धमाका होने वाला था, मेक इन इंडिया का बैंड बाजा बजने वाला था, लेकिन वो भी ठंडे बस्ते पर चले गया। उधर किसान का हाल बेहाल है, किसान की आय दुगनी तो नहीं हुई जैसा बोला गया था, उधर 30 किसान उल्टा रोज मर रहे हैं इतने सालों से, वो किस प्रकार से वोट करेंगे इस बार? याद रखिए, हमारे देश के पिछले 30 सालों के इतिहास में 15 साल से ज्यादा, यानी आधे से भी ज्यादा BJP ने राज किया है। तो ये 70 साल वाला जुमला भी अब थोड़ा सा पुराना हो गया है, लोग समझ रहे हैं।
मोदी वर्सेस हु का जवाब विपक्ष तो ना दे पाई, लेकिन Modi versus local issues, real issues का मुद्दा अब सामने साफ दिख रहा है 2024 के चुनाव में। राजस्थान में मोदी वर्सेस जाट दिख रहा है, कर्नाटका में Modi versus angry farmers, Kaveri water issue दिख रहा है, बिहार में Modi versus Tejashwi and Agniveer issue दिख रहा है। इस एपिसोड को रिकॉर्ड करते वक्त मोदी के पास कोई भी पुलवामा, कोई भी Balakot नहीं है जिसके आधार पर, जिसके मुद्दा को लेकर वो शहीदों के नाम पर वोट मांग सके।
मैं मेरे फर्स्ट टाइम वोटर से कहना चाहता हूं कि आपका पहला वोट पुलवामा में जो वीर शहीद हुए उन वीर शहीदों के नाम आपका वोट समर्पित हो सकता है।
लेकिन फिर भी एक शक्ति है जिसके नाम पर मोदी और BJP वोट मांग सकते हैं और मांग भी रहे हैं, भगवान श्री राम के नाम पर। और भगवान श्री राम के नाम पर भर भर के वोट मांगा जा रहा है बिना किसी शर्म के। विकास नहीं, पापा ने वॉर रुकवा दी नहीं, पेट्रोल डीजल के दाम पर नहीं, नौकरी और स्टार्टअप इंडिया के नाम पर नहीं, वही मंदिर अस वर्सेस देम के नाम पर वोट मांगे जा रहे हैं। यह है तो बिल्कुल असंवैधानिक और गैर कानूनी, लेकिन उसके लिए तो खैर इलेक्शन कमीशन को जागना पड़ेगा, अपनी आँखें खोलनी पड़ेंगी। उदाहरण के तौर पर BJP बिहार और BJP नेशनल के ट्विटर हैंडल को हम देख लेते हैं और ये दो पोस्ट मैं आपको दिखाता हूँ। वोट करने से पहले यह याद रखना कि भैया राम मंदिर किसने बनवाया। यार एक बात बताओ, भगवान श्री राम को आपने इलेक्शन कैंपेनर बना दिया आपके लिए, इससे बड़ा अपमान वैसे मेरे धर्म का और कोई हो नहीं सकता है। कुछ ही दिन पहले मोदी जी ने साफ-साफ कहा था कि राम मंदिर इलेक्शन का मुद्दा नहीं है BJP के लिए, लेकिन देखिए ये बहुत लंबे टाइम से झूठ की जो लिस्ट है उसमें एक और झूठ यहाँ ऐड हो जाता है। राम के नाम पे या अल्लाह के नाम पर वोट मांगना लॉ और संविधान का अपमान होता है, और अगर आप इस झांसे में आ जाते हो तो आप भी इस देश और उसकी चुनावी प्रक्रिया की चीटिंग में भागीदार बन जाते हो। कैसे समझाते हैं आज के एपिसोड में।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
आपको शायद ये जानकारी गोदी मीडिया या व्हाट्सएप मैसेज पर ना मिली हो, लेकिन मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लगने के बाद धर्म और धर्म के नाम पर वोट मांगना और धार्मिक चिन्हों का इस्तेमाल करना साफ मना है, लिखित में, लॉ में। कुछ सालों में हो सकता है संविधान बदल जाए, कॉन्स्टिट्यूशन बदल जाए, कानून सब बदल जाए, लेकिन आज के डेट में यह साफ इलीगल है, यह मना है, यह पनिशेबल ऑफेंस है। Manu Sebastian, managing editor Live Law, एक लेख में बहुत खूबसूरती से रिप्रेजेंटेशन ऑफ People Act 1951 को समझाते हैं। बाय द वे, ये वो कानून है जिससे देश की चुनावी प्रक्रिया और चुनाव से संबंधित सारे रूल्स एंड रेगुलेशन इस एक्ट में लिखे गए हैं।
इस एक्ट के सेक्शन 123, सेक्शन 123 में इलेक्शन में करप्ट प्रैक्टिसेस के बारे में बताया गया है। यहां सब सेक्शन 3 3ए में साफ तौर से लिखा गया है कि किसी भी कैंडिडेट को या उसके एजेंट को यह अनुमति नहीं है कि वो किसी के धर्म, जाति, कम्युनिटी, भाषा के नाम पर वोट लेने, देने या ना देने की बात करे, उसके बारे में हिंट करे या उसके बारे में कोई भी टिप्पणी करे, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट। किसी भी प्रकार का धार्मिक सिंबल भी या नेशनल फ्लैग भी आप प्रयोग नहीं कर सकते हो इलेक्शन कैंपेन में। सेक्शन 123 3ए यह भी कहती है कि किसी भी प्रकार का भड़काऊ बयान, लोगों को उकसाना, उनके धर्म, कास्ट, लैंग्वेज के बारे में आप बात नहीं कर सकते हो, यह बिल्कुल मना है और इसके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। हाल ही में इलेक्शन कमीशन ने साफ हिदायत दी थी कि किसी भी धार्मिक प्रक्रिया, किसी भी धर्म की बात इलेक्शन प्रोसेस पे ना की जाए, कैंपेनिंग में ना की जाए, और अगर ऐसा हुआ तो सख्त कार्रवाई भी होगी। लेकिन लगता है कि नेतागण लोग आजकल इलेक्शन कमीशन को बस कॉमेडी क्लब ही मांगते हैं, उल्लंघन पर उल्लंघन ही चले जा रहा है डेली बेसिस पर। दुख की बात यह है कि इलेक्शन कमीशन इस सब पर खामोश है, जबकि Supreme Court के सात जज के बेंच ने इस मैटर की सुनवाई करते 2017 में ही यह बात बिल्कुल साफ कर दी थी कि किसी भी प्रकार की धार्मिक अपील से, चाहे वो अपनी हो या फिर दूसरे के धर्म के बारे में बात हो, किसी भी प्रकार की अपील, किसी भी प्रकार का भड़काऊ बयान सेक्शन 123 या Representation ऑफ People Act का उल्लंघन करती है। लेकिन अगर आप कैंपेन देखोगे तो आपको पता चलेगा कि भाई लॉ या संविधान के कैसे चीथड़े उड़ रहे हैं। BJP के टी राजा सिंह जैसे नेता आए दिन hate songs, anti Muslim rhetoric फैलाते रहते हैं और इसी बस देखती रहती है।
अगर मैं विधायक नहीं रहूंगा तो तुम्हारे को चुन चुन के मारूंगा। राजा सिंह किसी के बाप से डरने वाला नहीं है।
2017 में उस समय के चीफ जस्टिस ने अपने जजमेंट में लिखा था कि हमारे देश के सेक्युलर और प्लुरलिस्टिक कैरेक्टर को बचाने की जरूरत है। इलेक्शंस हमारे देश की एक सेक्युलर एक्टिविटी है, धर्म देश के नागरिकों का निजी मामला है और उसकी इलेक्शन में कोई जगह नहीं है। यहां किसी धर्म को दबाने की कोशिश नहीं हो रही है, बल्कि एक लेवल फील्ड बनाने की कोशिश हो रही थी कि इलेक्शंस में मुद्दों की बात हो, लोगों के आस्था के साथ खिलवाड़ ना हो। नॉट टू मेंशन उससे लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम भी बन सकती है। Chief justice of India Thakur उस समय अपने जजमेंट में साफ साफ कहते हैं कि किसी भी इलेक्शन में अपील या पुकार जिसको Religion, रेस, कास्ट, कम्युनिटी या भाषा के बिना पर की गई हो, वो Representation ऑफ People Act 1951 के तहत करप्ट प्रैक्टिसेस में आती है, चाहे अपील कैंडिडेट अपने धर्म के बारे में करे या किसी विपक्षी party या विपक्षी कैंडिडेट के धर्म के बारे में टिप्पणी करे। इसी लॉ के चलते हुए 1995 ऑनवर्ड्स शिवसेना के बाला साहब ठाकरे को चुनावी प्रक्रिया से इलेक्शन कमीशन ने छह साल के लिए रोक दिया था। क्यों?
क्योंकि उन्होंने हिंदुओं को हिंदुओं के लिए वोट देने के लिए कहा था। 2018 में केरला हाई कोर्ट ने के एम शाजी के इलेक्शन को रद्द कर दिया क्योंकि वो मुसलमान थे और उन्होंने अपने समर्थकों को कहा कि उनके जो अपोनेंट है एम वी निकेश कुमार, उन्हें वोट ना करे क्योंकि वो मुसलमान नहीं थे। यह भी पाया गया था कि शाजी ने पैम्पलेट्स बंटवाए थे अपने अपोनेंट के खिलाफ, इस बात को हाईलाइट करते हुए कि उनके जो अपोनेंट है वो नॉन मुस्लिम है। मजे की बात तो यह है कि शाजी कोई रिपीट ऑफेंडर नहीं थे, लेकिन फिर भी हाई कोर्ट ने पाया कि एक भी उल्लंघन, एक भी उल्लंघन, सिंगल केस जहाँ धर्म का उपयोग किया गया हो लोगों को वोट करवाने या ना करवाने के लिए, वो रिप्रेजेंटेशन ऑफ People Act 1951 का उल्लंघन करती है, उसके लिस्टेड करप्ट प्रैक्टिसेस में आती है। एक टाइम वो था जब इंदिरा गांधी ने 1971 में लोकसभा इलेक्शन जीता, रायबरेली से जीता, सोशलिस्ट लीडर राज नारायण को हराया, लेकिन नारायण ने उस इलेक्शन को चैलेंज किया, इंदिरा गांधी को कोर्ट तक घसीटा और यह एलिगेशन लगाया कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ People Act 1951 का उल्लंघन हुआ है। यशपाल कपूर को इलेक्शन एजेंट बनाया जबकि कपूर एक सरकारी मुलाजिम था। इस केस में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने इंदिरा गांधी को पार्लियामेंट से डिस्क्वालीफाई कर दिया 6 साल के लिए और किसी भी इलेक्टेड पोस्ट से बैन कर दिया। हालाँकि इंदिरा गांधी ने बाद में जाकर इमरजेंसी लगा दिया, लेकिन यह दिखाता है कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ People Act कितना पावरफुल हो सकता है। इस साल 1 मार्च को लोकसभा चुनाव से पहले इलेक्शन कमीशन ने सारे नेता टाइप लोगों को फिर से यह याद दिलाया कि लोगों के धार्मिक भावनाओं के साथ आप खिलवाड़ नहीं कर सकते हो, उसके बिना पर वोट नहीं मांग सकते हो, कैंपेन नहीं कर सकते हो। लेकिन जाहिर सी बात है किसी ने सुना नहीं। आएगा 2024 चुनाव में जो भी, लेकिन क्या इलेक्शन कमीशन चुनाव के बाद जाएगा? क्योंकि electoral bonds में कमीशन ने कोई स्टैंड नहीं लिया, जबकि शुरुआत में इलेक्शन कमीशन को साफ मालूम था कि यह असंवैधानिक है। वहाँ उसने एक बहुत बड़ा उसका फेलियर रहा है जिसको बाद में Supreme Court ने हाल ही में ठीक किया। अगर आप ईवीएम और वीवीपैट इशू के बारे में बात करें तो उस मामले में भी इलेक्शन कमीशन चुप्पी साधी रहती है। ऐसा नहीं है कि सारी ईवीएम्स रिग हो सकते हैं पूरे देश भर में, लेकिन EVM, symbol loading, VVPAT matching को लेकर कई सवाल हैं जिस पर इलेक्शन कमीशन बस खामोशी रखती है। और इस बात का भी आज तक जवाब नहीं मिला है कि जब भी ईवीएम कोई मेलफंक्शन करती है तब BJP को ही क्यों वोट जाता है। अरे कभी फॉल्टी ईवीएम किसी और party पर भी तो मेहरबान हो सकती है। जिस जल्दी से चीफ इलेक्शन कमिश्नर अरुण गोयल को अपॉइंट किया गया था और फिर इलेक्शन से ठीक पहले दो नए ईसीज को नियुक्त किया गया, उससे ईसी पर कॉन्फिडेंस थोड़ा कम होता है। पिछले कुछ सालों में दो इलेक्शन कमिश्नर्स अपनी नौकरी छोड़कर, इलेक्शन कमीशन छोड़कर चले गए बिना किसी एक्सप्लेनेशन के। 2020 में इलेक्शन कमिश्नर अशोक लवासा ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनने से ठीक पहले इलेक्शन कमीशन छोड़ दी। क्यों? क्योंकि वो शायद इकलौते ऐसे इलेक्शन कमिश्नर थे जिन्होंने कहा था कि 2019 में मोदी ने मॉडल कोड ऑफ कॉन्डक्ट तोड़ा था।
बदले में यह हुआ कि उनका ही नाता इलेक्शन कमीशन से टूट गया। 4 जून को बहुत सारे नेताओं का, बहुत सारे पार्टियों का, देश की डेमोक्रेसी का फैसला होगा, लेकिन साथ ही इस बात का भी फैसला होगा कि देश के इलेक्शन कमीशन को हम श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे या फिर उसका नाम सुनहरे अक्षरों में लिखा जाएगा। हाल ही में कुछ केसेस में Supreme Court ने दिखाया है कि वो अभी भी संविधान की रक्षा कर सकता है। चुनौतियाँ हैं, चुनौतियों के बावजूद क्या इलेक्शन कमीशन भी डेमोक्रेसी को बचाने में आगे आएगा? धर्म को बेचने वालों को रोक पाएगा? रिलीजियस सेंटिमेंट्स के साथ जो खिलवाड़ कर रहे हैं उन पर थोड़ी गाज गिरेगी क्या? या फिर वो तमाशबीन बनकर ये सारा कांड देखते रहेंगे? अगले कुछ दिनों में यह बात भी साफ हो जाएगी। अगर आपके दोस्तों को, आपके परिवारजनों को रिप्रेजेंटेशन ऑफ People Act, उसके प्रावधानों के बारे में नहीं मालूम है कि Religion को इस तरीके से हम इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, तो उनके साथ ये वीडियो शेयर करो। अगर इलेक्शन कमीशन कुछ नहीं कर सकता है तो हमें एज सिटीजन्स अपनी ड्यूटी निभानी पड़ेगी। किस बिना पर वोट नहीं करना है यह समझकर, बंटवारे की राजनीति से बचकर, देश के लिए वोट कर कर, और वो भी बहुत बड़ा एक कदम होगा अगर हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाए, चाहे इलेक्शन कमीशन जो भी करे ना करे। तो अपना ध्यान रखिए, ध्यान से वोट करिए। More episodes coming up on the deshbhakt. जय हिंद।